ओम शांति।
कुसंग से अपनी sambhal karni है, क्योंकि संग बहुत खराब कर देता है। आपके जो विचार खुद के नहीं भी होंगे तो दूसरा संग आपको दे देगा। इसलिए बड़ा संभल संभल के, जो ज्ञानी योगी आत्माएं होती हैं, याद रखना, ज्ञानी योगी कौन? जिनके जीवन से ज्ञान झलकता हो उसको ज्ञानी कहा जाता है। योगी कौन? जो योग में रहकर जिसके अंदर सहनशीलता और समाने की भी शक्ति होनी चाहिए। ये नहीं कि जो आपको इस तरह से उत्तेजित करके क्रोध की अग्नियां जगाता रहे, उसको ज्ञानी योगी नहीं कहा जाता। और जो यज्ञ की बुराई करता है या किसी की भी बुराई करता है, वो ज्ञानी योगी कभी हो ही नहीं सकता। आप कैसे समझ लेते हो कि वो बड़ा ज्ञानी और योगी है? तो ऐसी आत्माओं का संग करके अपना बेड़ा गर्क नहीं करना चाहिए। बड़ा ही सिंपल सा पैरामीटर है कि आपको कैसे पता चले कि कौन क्या है। बहुत सिंपल सी बात है। आप खड़े हो जाओ, बीच के संगम पर खड़े हो ना, बीच में खड़े हो जाओ, आपके इर्द गिर्द ही आपके पास लोग आते हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। जो भी आ रहा है तो आप जज कर सकते हो कि वो किस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहा है। जो जरूरत से ज्यादा मीठी भाषा का भी इस्तेमाल करे तो समझ जाना ये भी नुकसानकारक है। कारण क्योंकि वो थोड़ी ही समय में वो अपनी भाषा चेंज करने वाला है। पहले वो आपके हिसाब से चलेगा, आपको देखेगा, फिर अपने हिसाब से आपको ढलाएगा। पहले आपके हिसाब से चल के आपको लगेगा ये तो मेरे हिसाब से चल रहा है, फिर वो आपको अपने हिसाब से चलाने लगेगा क्योंकि आप मोहताज हो गए हो, अब आप अंडर जा चले गए हो। ऐसे ही होता है। आप अपने आप को देखिए, क्या इंडिपेंडेंट हो, खुद के पाँव पे खुद ही खड़े हो या किसी और के पाँव लेके खड़े हो? बड़ी ही सहज सी पहचान है, आपने अपने आप को चेक करना है तो। लेकिन नहीं, हम पहले अपनी टांगे काटते हैं, फिर अपनी बाजुएं काटते हैं, फिर अपनी बुद्धि काटते हैं, और फिर समझते हैं कि हम, हमें तो किसी ने नहीं पढ़ाया, हम तो ऐसे उल्टे उल्टे कुछ बोल ही नहीं रहे, एक्टिविटी जरूर उल्टी चल रहे हैं, हम तो किसी को कुछ कहते नहीं, पर कुछ कहे बगैर ही इतना सब कुछ कर देते हैं। तो ये सब क्या है? इसीलिए संग बहुत खराब करता है, बहुत खराब करता है। या तो संग करो Baba का तो सदा Baba के ही रहोगे। इसीलिए कहा जाता है एक को ही देख लो, इधर उधर देखने की जरूरत ही क्या है? क्योंकि जब Baba के बने थे तो एक को ही देख के बने थे। कोई टीचर बहन के पिछाड़ी या भाई बहनों के पिछाड़ी Baba का नहीं बन सकता कोई। जो भी आता है उसको प्यारा Baba ही लगता है, तो Baba के कथन को ही वो जीवन में धारण करता है तो उसका जीवन परिवर्तन होता है। धीरे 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 वो इसको देख उसको देख, ये कईयों के साल गिन, कईयों की एक्टिविटी देख, इसी में ही वो धोखा खाता है।
कहीं शुरू शुरू में आते हैं तो उनको लगता है अरे ये तो इतने पुराने, इनमें ये भी सुधार, उनको देखना यहाँ पे भी बाप को मना अपने भी समृद्ध करने जैसी भाषा है। ये ज्ञान ऐसा है कि आप अगर सात दिन के बच्चे हो वो भी आगे आ जा सकता है, सात साल से सत्तर साल से जो भी है वो आगे जा सकता है। हर एक का अपना अपना पुरुषार्थ, लेकिन उसके देखने का नजरिया वही दिखाता है कि उसकी चलन कैसी है। बड़ा ध्यान देने की जरूरत है। तो कुछ संग से अपनी sambhal करो। कहीं उसे पूछो ना कि आप के, किसके संग में आए हो तो नहीं बताएंगे, क्योंकि वो कुछ संग में आए हैं। अच्छा क्या बात हुई, बस ऐसे ही ऐसे ही, बस एक दो बात बताएंगे, हमने कहा ये चला गया। ये आत्मा कुसंग के प्रभाव में आ गई, क्योंकि उसके पास कुछ है ही नहीं, अंदर से खाली हो चुकी है, वो अपने आप को रख ही नहीं पा रही है। तो कुसंग में प्रभावित आत्मा, अब देखो आप अपने घर में बच्चे होते हैं ना, कहीं बाहर जाते हैं, आपको कैसे पता वो गलत इंसान के साथ है ये सही इंसान के साथ है? जब वो घर वापस लौट के आता है, जब आप उसको चेक करते हो, उसका उठना बैठना, तो आपको पता चल जाता है। आप थोड़ा उसके फ्रेंड सर्कल को देखने गए हो, माँ बाप को तुरंत पता चल जाता है, टीचर को तुरंत पता चल जाता है कि अभी तक ये ठीक था, अब इसका रुझान या इसका ध्यान पढ़ाई से भी हट गया है। माँ बाप को उसकी एक्टिविटी से या आवाज में थोड़ा ऊपर नीचे करेगा, या कहीं चालाक बच्चे भी होते हैं आजकल, वैसे चालाक बच्चे ही ज्यादा हैं कि ऐसी एक्टिविटी अपनाते हैं कि माँ बाप को पता भी नहीं पड़ता उनके हिसाब से, लेकिन ऐसी चालाकी करके हासिल भी क्या हो जाना, पता तो सब चल जाता है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, पता सब चल जाता है, क्योंकि छुपता नहीं है, माँ बाप के सामने सब साफ साफ आ जाता है। तो जब बच्चा कुसंग में जाता है तो उसकी एक्टिविटी बदलना शुरू होती है। हाँ, अगर माँ बाप कहीं और ध्यान है उनका तो वो नोटिस नहीं कर पाते हैं, लेकिन धीरे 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 ये पता चल जाता है माँ बाप को इसका संग बुरा है। अब माँ बाप ने जाके उसका संग तो चेक नहीं किया, किया क्या चेक किया? अपने बच्चे की एक्टिविटी चेक करी कि उसका संग बुरा है। हर फ्रेंड को जाके तो मिलके नहीं आए क्योंकि वो तो दूर रहते थे। तो एक्टिविटी अपने बच्चों की चेक की जाती है, तब पता चल जाता है संग बुरा है। एक्टिविटी बताती है और कुछ नहीं बताता, इसलिए चलन से साफ पता चल जाता है। तो कुछ संग से अपनी sambhal karni है।
ओम शांति।